Welcome friends, आपका target with Ramesh sir में स्वागत है। Uppsc 2021 pre result, Uppsc 2021 pre result की सुनवाई कल थी, जो रद्द, जो pre result रद्द कर दिया गया था। नियमित खंडपीठ के समक्ष सुनवाई के निर्देश दिए गए हैं। UppSC पांच विभागों में सीधी भर्ती करने जा रहा है, जिस सत्तासी पदों पर सीधी भर्ती करने जा रहा है। इन सभी महत्वपूर्ण खबरों पर हम लोग बात करेंगे। उससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। आइए वीडियो को डिटेल में जान लेते हैं, खबर को डिटेल में जान लेते हैं। नियमित खंडपीठ के समक्ष सुनवाई का निर्देश दिया गया है। जी हाँ, इलाहाबाद हाईकोर्ट में जो पीसीएस पी 2021 की परीक्षा को रद्द कर दिया गया, उसकी सुनवाई कल थी। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने पीसीएस 2021 प्रारंभिक परीक्षा परिणाम रद्द किए जाने के मामले में मंगलवार को सुनवाई नहीं हो सकी, नियमित पीठ में सुनवाई नहीं हो सकी, जबकि भोजनावकाश के बाद एक दूसरी खंडपीठ में यह मामला ट्रांसफ़र किया गया। वहां कुछ मिनट कुछ समय इसकी सुनवाई हुई। कोर्ट ने मंगलवार को सुनवाई टालते हुए मामले में तेईस अगस्त को तिथि तेईस अगस्त की तिथि निर्धारित की। नेक्स्ट डेट इसकी तेईस अगस्त है। यह आदेश न्यायमूर्ति अंजनी कुमार मिश्रा और न्यायमूर्ति मोहम्मद अजहर हुसैन इदरीसी ने दिया। इसके पूर्व इसके पूर्व मंगलवार को नियमित खंडपीठ के न बैठने के मामले को मामले को सुनवाई के लिए दूसरी खंडपीठ यानी दूसरी खंडपीठ के समक्ष भेजा गया। भोजनावकाश के पूर्व खंडपीठ ने सुनवाई की। आयोग की ओर से सुनवाई के लिए पचहत्तर से अधिक आधार बताए। पचहत्तर से अधिक आधार बताए। पीठ ने भोजनावकाश के बाद सुनवाई के लिए दोबारा पेश करने के लिए कहा। दोबारा सुनवाई के दौरान आयोग के अधिवक्ता ने तर्क दिया कि एकल पीठ के तथ्य को पूरी तरह से देखा नहीं और एक तरफा फैसला पारित कर दिया। हालांकि प्रतिवादी अधिवक्ता एबीएन त्रिपाठी ने तथ्यों को खारिज करते हुए खारिज किया। कोर्ट ने मामले में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से दाखिल विशेष याचिका के औचित्य पर सवाल खड़े किए। कोर्ट ने कोर्ट ने मामले कोर्ट ने मामले में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से दाखिल विशेष याचिका के औचित्य पर सवाल खड़े किए। कहा कि उसे नियमों और कानूनों का पालन करना चाहिए। कोर्ट ने कहा कि मामले को नियमित खंडपीठ के समक्ष ही प्रस्तुत किया जाए और सुनवाई के लिए तेईस अगस्त की तिथि निर्धारित कर दी जाए कर दी गई है। तेईस अगस्त नेक्स्ट डेट निर्धारित कर दी गई है। इसके इसके पूर्व प्रतिवादी अधिवक्ता की ओर से जवाबी हलफनामा फाइल किया गया, जिसे कोर्ट ने रिकॉर्ड पर ले लिया। आयोग दो हज़ार आयोग पीसीएस 2021 भर्ती परीक्षा में पाँच अगस्त को साक्षात्कार की प्रक्रिया पूरी कर चुका है। अभ्यर्थियों को अपने परिणाम का इंतजार है। हाईकोर्ट की एकल पीठ ने भर्ती प्रक्रिया में पूर्व सैनिकों को पाँच फीसदी आरक्षण न देने का प्रारंभिक प्रारंभिक परीक्षा न देने पर प्रारंभिक परीक्षा परिणाम को रद्द कर दिया गया है। कोर्ट ने कहा है कि आयोग पूर्व सैनिकों को पाँच फीसदी का आरक्षण देते हुए नए सिरे से प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम जारी करे। ये एकल पीठ ने फैसला दिया है। डबल बेंच में मामला गया है। कल सुनवाई थी, मेन जो मेन खंडपीठ थी उसमें सुनवाई नहीं हो सकी।
दूसरी खंडपीठ में मामला ट्रांसफ़र किया, उसमें कुछ सुनवाई हुई, उसने भी यह निर्देश दिया कि मूल जो नियमित खंडपीठ है उसी के सामने मामला समक्ष प्रस्तुत किया जाए और अगली जो डेट है वो तेईस अगस्त लगा दी गई है। तो यह दूसरी Uppsc खबर ये है कि पांच विभागों में uppsc सीधी भर्ती करने जा रहा है। इंटरव्यू के माध्यम से पांच विभागों में uppsc सीधी भर्ती करने जा रहा है। इसकी कल विज्ञप्ति भी बता दी, दिखा जारी कर दी कौन कौन से सीधे पद हैं पर सीधी भर्ती होगी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के पांच विभागों में सत्तासी पदों पर सीधी भर्ती करने जा रहा है। इसके लिए आयोग ने मंगलवार को साक्षात्कार का कार्यक्रम जारी कर दिया। इंटरव्यू पच्चीस से इकतीस तक आयोजित किए जाएंगे। व्यावसायिक शिक्षा एवं कौशल विभाग, विकास विभाग में प्रधानाचार्य श्रेणी के दो उप प्रधानाचार्य, सहायक निदेशक के सर्वाधिक चौहत्तर पद हैं। इन पदों पर भर्ती के लिए इंटरव्यू उनतीस, तीस और इकतीस अगस्त को आयोजित किए जाएंगे। नगर एवं ग्राम नियोजन विभाग में सहायक वास्तुविद नियोजक के एक पद और मुद्रण लेखन सामग्री विभाग में कार्मिक अधिकारियों के पद पर भर्ती के लिए साक्षात्कार उनतीस अगस्त को होगा। इसके अलावा चिकित्सा विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर रेडियो डायग्नोसिस के छह पदों में assistant professor A N M O यानी ऑब्स एंड गायनी के दो पदों पर भर्ती के लिए पच्चीस अगस्त और असिस्टेंट प्रोफेसर न्यूरो सर्जरी के एक पद और असिस्टेंट प्रोफेसर कार्डियोलॉजी के एक एक पद पर एक पद के लिए छब्बीस अगस्त को इंटरव्यू किए जाएंगे। तो ये सीधी भर्ती के सत्तासी पद हैं, इन पर सीधी भर्ती की जाएगी। फाइनली जो ये मामला है तेईस, ये जो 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 दो हज़ार इक्कीस प्री परीक्षा रद्द का मामला है वो, वो तेईस अगस्त को अब सुना जाएगा। छात्र अपने रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। आयोग, आयोग अब देखते हैं आगे क्या होता है, अगली, अगली सुनवाई में क्या होता है। विशेष याचिका फिलहाल दायरी दायर कर दी गई है, सुनवाई भी शुरू हो गई है। अगली डेट तेईस अगस्त लगी, तेईस अगस्त पे हम लोग देखते हैं क्या होगा। तो ये रही अभी तक की महत्वपूर्ण और लेटेस्ट अपडेट। चैनल पर नए हो तो एक बार फिर से मैं आग्रह करूंगा चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर जरूर कर दें। धन्यवाद।